दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं अपने फ्यूचर के प्लान्स। आप कहोगे कैसी बातें कर रहे हो? जी हाँ, मैं बताने वाला हूं हर एक ट्रेडर जिसका सपना होता है ना, क्या सपना होता है, आज उस सपने की बात करने वाला हूं। क्या बात करने वाला हूं ढंग से समझना। ये आप सब में से जितने भी लोग सच में अपने आप को Forex market या फिर मार्केट के अंदर काम करने के लिए लाइक लाइफ टाइम मोटिवेट करना चाहते हो ना, तो ये आज ऐसी चीज़ आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ जो कि दुनिया में बहुत सारी जगह पे की जा रही है, बट इंडिया आज भी उसमें बहुत पीछे है। और ये चीज़ें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, कारण क्योंकि जो भी काम लाइक जो भी काम मैं अपने चैनल पे करता हूँ एजुकेशनल कंटेंट है। ऐसा तो नहीं है कि मुन्नी बदनाम की जा रही है कि विद इन टेन मिनट की वीडियो बनाकर बंद कर दी जाए। तो एजुकेशनल कंटेंट है, तो अगर आपके पास समय नहीं है ना, ये वीडियो आधे से एक घंटे की जाने वाली है। वॉच लेटर में डाल देना, आराम से देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके माइंड का ढक्कन खोलने वाली है और मैं इसमें आपकी मदद करना चाहता हूं। कारण जो भी मेरे चैनल पर सब्सक्राइबर है उसको फाइनेंशियली ये तो पता हो कि फ्यूचर में क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप देख रहे होंगे आज के टाइम पर क्या हो रहा है, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बहुत सारे लोगों की जॉब जाने वाली है। जिन लोगों ने सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग की है, जो एआई क्रिएट किया गया है, उसी एआई की हेल्प से उन्हीं की जॉब जा रही है। अब आप समझ सकते हो कितनी खतरनाक टेक्नोलॉजी होती है। अगर हम उसको पकड़ना सीख जाए then definitely हम लोग भी ग्रो कर सकते हैं। और यहां पर दुनिया में काम हो रहा है, ऐसा नहीं है कि यहीं पे ही काम किया जा रहा है। आप कहोगे क्या एआई के बारे में बताओगे? नहीं, आज मैं बात करूंगा ऊपर की सबसे टॉप की बातें। कैसी बातें समझो। आज मैं बात करने वाला हूं HFT। ये मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक है और लास्ट फोर ईयर में मैंने इसके ऊपर बहुत सारी रिसर्च की है, बहुत सारी चीजें समझने की कोशिश की है। भाई ये है क्या, कैसे काम करते हैं, किस तरीके से हम HFT के साथ में वर्क कर सकते हैं। आप कहोगे ये HFT क्या कोई कंपनी है क्या? नहीं मेरे भाई, मैं आपको समझाता हूँ क्या चीजें होती है। देखिए दुनिया में बहुत सारे तरीके के लोग होते हैं। देखो वीडियो लंबी होने वाली है, मैं फिर बोलता हूँ, यहाँ पर कोई मुन्नी बदनाम तो नहीं की जा रही ना, एजुकेशनल कंटेंट है, लंबा होगा, वीडियो की स्पीड बढ़ाकर देख लेना। मैं चाहूंगा कि आप इसको पूरा देखो और इसके बीच में ना मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर मुझे मेरे WhatsApp पे चाहिए। जो इंसान WhatsApp पे मैसेज करेगा मैं समझूंगा वो सीरियस मेरा सब्सक्राइबर है। अदरवाइज देखो सबके सब देखते हैं, देखकर चले जाते हैं, क्योंकि जो भी कंटेंट मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ आज का बहुत कीमती होने वाला है आप लोगों के लिए। क्यों समझिएगा। देखो बहुत सारे तरीके के लोग होते हैं दुनिया में, एक होते हैं जो जॉब करना पसंद करते हैं या खुद हाथों से काम करना पसंद करते हैं। दूसरे तरीके के लोग होते हैं जो दूसरों से करवाना पसंद करते हैं, ठीक। तीसरे तरीके के लोग होते हैं जो कि सिस्टम से करवाना पसंद करते हैं, वो किसी की मदद नहीं लेना चाहते। उनका कहना है हम तो सिस्टम्स की मदद लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि उनको उसकी पावर के बारे में पता लग जाता है। अगर हम ट्रेडर हैं और ट्रेडिंग हम कर रहे हैं कहां पर, Forex market में, या फिर कोई भी मार्केट हो सकती है। कोई भी मार्केट मीन्स कह सकते हो वो क्रिप्टो मार्केट हो सकती है, stock market हो सकती है, डिपेंड करता है आप कोई भी मार्केट में काम कर रहे हो। आज हम जिसकी बात कर रहे हैं ना HFT। अभी HFT है क्या पहले वो समझ लो। HFT का मतलब है हाई फ्रीक्वेंसी Trading. इसको शॉर्ट फॉर्म में ना HFT बोलते हैं ताकि लोगों को याद रहे, बट आपको याद नहीं, इसके फ्यूचर के बारे में सोचना चाहिए। ये वो चीज़ है जो कि मैनुअली कोई हाथों से कर नहीं सकता। ये वो चीज़ है जो पैसे को छापने की मशीन बोली जाती है। मैं बताऊंगा लास्ट में कौन-कौन सी कंट्रीज में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, और हम कद्दू लोग मतलब इंडिया में हम लोग इसके बारे में ज़्यादा जानते भी नहीं है। पता है क्यों नहीं जानते? क्योंकि हम लोगों को ये चीज़ें छुपा के रखी जाती है। हमको बताया जाता है पैसे कमाना है तो खून बहाना पड़ेगा, पसीना बहाना पड़ेगा, सुबह सुबह मेहनत करनी पड़ेगी कि घर से निकलो और शाम तक के मेहनत करो। और जो असली प्लेयर है, लाइक देख रहे हो आप, यूरोपियन कंट्रीज हो गई, अमेरिका हो गया, यूके हो गया, नीदरलैंड हो गया, ये जो ये प्लेयर्स हैं जो इस फील्ड में वर्क कर रहे हैं, ये लोग पैसा छाप रहे हैं और हम लोगों को पता ही नहीं है कि ये गेम क्या है। आइए गेम समझते हैं बहुत ही आराम से। जब HFT की बात की जाती है तो इसके बारे में कुछ पॉइंट समझ लीजिए। पॉइंट समझना क्यों जरूरी है, है क्या ये? HFT की बात करें तो ये एक एल्गोरिथमिक प्रोग्राम है। ठीक है, लिखता चलता हूं आराम आराम से, ध्यान से समझना। ठीक, ये एक प्रोग्राम है जिसके ऊपर होता क्या है समझिए। ये बेसिकली मिली सेकेंड या फिर उससे भी कम, लाइक पहले तो मैं लिख देता हूं मिली सेकेंड या फिर उससे भी कम कह सकते हो माइक्रो सेकेंड, इसके अंदर ट्रेड कर दी जाती है। समझ रहे हो, जितने सेकंड में हम लोग अपनी पलकें छपकाते हैं ना कि एक आंख बंद करी दूसरी बार खोली, इतनी देर में ट्रेड लग भी जाएगी और दूसरी आंख खोलने और बंद करने के बीच में ट्रेड खत्म भी हो जाएगी। आप कहोगे हाउ इज इट पॉसिबल, कैसे किया जा सकता है? वही तो जादुई छड़ी है ना जिसको बोलते हैं HFT। इसके पीछे का गेम समझना बहुत जरूरी है। तो पॉइंट नंबर वन है क्या, ये एक एल्गोरिथमिक प्रोग्राम होते हैं जिसके अंदर हम मिली सेकंड और माइक्रो सेकंड में ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर क्या-क्या चीजों की रिक्वायरमेंट होती है वो समझो। सेकंड पॉइंट मैं पॉइंट में समझाना चाहूंगा ताकि हर किसी को पॉइंट वाइज पॉइंट पता रहे और कोई इंसान चाहे तो इन पॉइंट्स को नीचे लिख सकता है कि first point, second point, third point, fourth point, ताकि मुझे पता लगे कि सीरियसली इस इंसान ने ये सारी चीजें समझ ली हैं। क्लियर? सेकंड पॉइंट की मैं बात करूं तो यहाँ पे फास्ट डाटा प्रोसेसिंग की बात की जाती है। अब ये फास्ट डाटा प्रोसेसिंग का मतलब समझो, इसका मतलब क्या है आपको बताना चाहूंगा। हमारे लाइक जैसे हम एनएसई में काम करते हैं, एनएसई का जो हमारा एक्सचेंज है वहां से लाइक कह सकते हो हमारे घर तक कनेक्शन जुड़ा होता है। ठीक, मान लीजिए बीच में क्या है, जियो है, इसकी स्पीड कितनी है वो मैटर करती है। तो हमें अगर सोचो मैं यहां पर बैठा हूं अपने घर पर, मुझे क्या करना है, एक ट्रेड डालनी है, तो वो जो बीच का सेकंड है ना, जो मिली सेकंड का टाइम फ्रेम है, अगर सोचो कोई इंसान बिल्कुल इसके सिर पर बैठा हो कि इतना फास्ट इंटरनेट हो उसका कि जैसे ही यहां से डाटा रिलीज हो उसको विद इन सेकंड, लाइक कह सकते हो विद इन सेकंड वो चीज मिल जाए, विद इन सेकंड छोड़ो माइक्रो सेकंड में मिल जाए, तो वो फास्ट ऑर्डर एग्जीक्यूट कर पाएगा। या मैं जो यहां पर हंड्रेड एमबी पर सेकंड वाला गेम खेल रहा हूं वो कर पाएगा? तो answer will be very simple, HFT player जो खेल रहा होगा वहां पर गेम वो कर पाएगा। पहली चीज फास्ट डाटा प्रोसेसिंग बहुत कीमती है, तो डाटा प्रोसेसिंग की कीमत यहां पर पता लग जाती है, ये चीज ध्यान रखने की हो जाती है। देन उसके बाद बात करें, यहां पर एक और चीज काउंट होती है जिसको हम बोलते हैं ना लो लेटेंसी, ठीक है, और यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं। मतलब हमारे पास एक ऐसा सेटअप होना चाहिए जो कि इतना फास्ट हो, इतना तेज हो, जो कि मिली सेकंड, माइक्रो सेकंड में वर्क कंप्लीट करने की कैपेबिलिटीज रखता हो, उसके पास में डाटा पहले आता हो। इस कंडीशन में ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पर ये भी बात ध्यान रखनी है कि जो सर्वर की लाइक कह सकते हो लोकेशंस होती है वो एक्सचेंज डाटा सेंटर के पास होनी चाहिए। ऐसा नहीं है यहाँ पे इंडिया में बैठे हुए हैं, अमेरिका में बैठकर इंडियन एक्सचेंज के अंदर वर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, तो भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक के जो टाइम फ्रेम होगा वो टाइम फ्रेम बहुत ज़्यादा होगा, लाइक वो माइक्रो सेकंड्स में ही होगा बट होगा बहुत ज़्यादा। उस कंडीशन में भी जो एचएफटी प्लेयर होता है वहां पर वो प्रॉपर वर्क नहीं कर पाता। मैं बताऊंगा कि कौन-कौन सी कंट्रीज इस चीज़ का फायदा उठाती हैं। आपने देखा होगा ना, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं भाई हम स्कैल्पिंग करते हैं, तो स्कैल्पिंग से एक कदम आगे की अगर मैं बात करूं तो उसको बोला जाता है HFT, high frequency trading, ठीक है। स्कैल्पिंग तो हो गई, एक मिनट पे कर रहे हो, बैठकर हाथों से कर रहे हो, बट इससे भी एक कदम जो कह सकते हो अपग्रेड वर्जन होगा उसको एचएफटी में काउंट किया जाता है। देन बात करें थर्ड पॉइंट, यहां पर हमारा एम क्या होता है वो समझो। थर्ड पॉइंट को मैं समझाता हूं। हमारा जो एम होता है वो होता है हम लोगों को ना छोटी छोटी, लाइक कह सकते हो छोटे छोटे प्राइस एक्शंस के ऊपर मूवमेंट करना होता है, छोटे छोटे शॉर्ट टर्म मार्केट मूवमेंट जो होती है, लाइक वो बोल सकते हो शॉर्ट टर्म मूवमेंट कितना हो सकता है। मान लीजिए लाइक कोई चीज़ है जिसका प्राइस 81 है, और लाइक मैं करेंसी की बात करूं, किसी भी चीज़ की बात करें, करेंसी में भी हो सकता है। देखो ऐसा नहीं है कि केवल स्टॉक में ही होता है, ये स्टॉक में भी होता है, निफ्टी बैंक निफ्टी में भी होता है, ये बेसिकली करेंसी में भी होता है, ये कमोडिटी मार्केट में भी होता है, ये इंटरनेशनल Forex market में भी होता है, ये क्रिप्टो करेंसी में भी होता है, ये डिफरेंट डिफरेंट जो पेयर्स होते हैं उनमें भी किया जा सकता है, हर चीज में होता है। ये एक्चुअल में एक पूरी की पूरी कह सकते हो एक इंडस्ट्री है जो कि छुपी हुई है, जो कि कभी सामने नहीं आती। आपने कभी सुना कि मेरे चाचा का लौंडा जो है वो HFT trading करता है, उस कंपनी में काम करता है? नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये चीजें छुपी हुई होती हैं, हिडन रहती हैं। क्यों रहती है? पीछे का गेम, बड़े प्लेयर इसमें गेम प्ले करते हैं, उनके पास में ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए पैसा भी होता है। अब आम जनता के पास भी ये बुद्धि आ जाए तो कॉमन सी बात है उन बड़े प्लेयर्स में और आम जनता में डिफरेंस क्या रहेगा, सोचने की बात है ना। वो लोग करोड़ों रुपए खर्च करके बैठे हैं, अगर आम जनता को पता लग जाए तो भाई आम जनता भी कहेगी भाई मैं अपना घर घुर बेच के ना यही सिस्टम चालू करूंगा, ये प्रॉब्लम। बट वहां पर क्या है, उन लोगों को ये पूरा प्रॉपर माइंडसेट है, उनका पता है। तो यहाँ पर होता क्या है, 81 है तो क्या हुआ, 81.0050। सोचो यहाँ पे भी 10,000 क्वांटिटी, फट जैसे प्रॉफिट गेन किया। छोटे छोटे टारगेट इतने छोटे छोटे होते हैं कि एक जो बेसिकली कह सकते हो एचएफटी ट्रेडर जो होते हैं, लाइक कह सकते हो जो देखते हैं इस चीज को, बहुत ज्यादा नंबर ऑफ ट्रेड्स करते हैं, बहुत ज्यादा नंबर ऑफ ट्रेड की जाती है, ठीक।
इसी के साथ में यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, पॉइंट नंबर फोर की बात करें, एम आपने समझ लिया छोटा छोटा सा होता है। पॉइंट नंबर फोर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे ट्रेडिंग में जो होती है ग्लोबल फॉरेन एक्सचेंज जो होते हैं वो भी इन्वॉल्व रहते हैं इसके अंदर, ठीक। मार्केट का एडवांटेज उठाते हैं किस चीज़ पर, जो प्राइस जो प्राइस का फ्लक्चुएशन आता है ना डिफरेंट डिफरेंट करेंसी पेयर्स के अंदर, उन करेंसी पेयर्स का लाइक कह सकते हो ये प्रॉफिट उठाते हैं। कैसे? क्योंकि इनके पास डाटा बहुत फास्ट स्पीड में आता है, तो दूसरा इंसान जो मैनुअली ट्रेड कर रहा है या फिर नॉर्मल जो ई ए लगाकर ट्रेड कर रहा है, जो नॉर्मल ई ए लगाकर, ये मतलब एक्सपर्ट एडवाइस लगाकर काम कर रहा है, या फिर कोई बोल रहा है कि मैं एल्गो सिस्टम रन कर रहा हूँ, उसका एल्गो सिस्टम बहुत धीमा है, लाइक उसको कह सकते हो वो मिली सेकंड में डिले करता है, तो भाई ये तो वैसे पीछे हो गया ना उन लोगों से जो कि बहुत ही ज़्यादा माइक्रो सेकंड में वर्क करते हो। तो ये भी बात ध्यान रखने की हो जाती है, जो डिफरेंट डिफरेंट करेंसीज हैं उनके अंदर भी Forex market में HFT बहुत ही अच्छे तरीके से की जा सकती है। पॉइंट फाइव की बात करें, यहाँ पर क्या होता है, आपने सुना होगा काफी जगह पे होता है कि इसको बोलते हैं आई थिंक आर्बिट्रेज बोलते हैं, ठीक, आर्बिट्रेज ट्रेडिंग बोलते हैं इसको, ठीक। आर्बिट्रेज स्पेलिंग मुझे ध्यान नहीं है, एक सेकंड रुको, हाँ इसकी स्पेलिंग होती है A R B I T R A G E, I think ये होती है आर्बिट्रेज की। इसमें क्या होता है, ये भी एक ट्रेडिंग का स्टाइल कह सकते हो, वहां पर काम किया जाता है। प्लस यहाँ पे स्टेटिकल एनालिसिस यूज करते हुए कॉमन जो HFT स्ट्रेटजीज होती हैं उनके अंदर काम होता है। तो ये बात ध्यान रखो, HFT जो है उसके अंदर ये चीज भी आती है, स्ट्रैटेजी का पार्ट है, ये एक तरीके की स्ट्रैटेजी होती है जो यहाँ पे यूज की जाती है। क्लियर। देन बात करें यहाँ पे पॉइंट नंबर सिक्स की मैं बात करना चाहूंगा जो काफी इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर सिक्स की मैं बात करूं तो HFT के अंदर real time market data required होता है। इसके अंदर रियल टाइम मार्केट डाटा की बात करें वो कैसे मिलता है, लाइक वो डाटा खरीदा जाता है, आपने देखा होगा बहुत सारी जगह पर डाटा बिकता भी है, ठीक। रियल टाइम मार्केट डाटा की रिक्वायरमेंट होती है, वहां पर सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है उसके ऊपर जो भी चीज़ें हैं उस पर नज़र रखी जाती है, ठीक। और जो यहाँ पे सेकंड ट्रेड लाइक कह सकते हो डिसीजन होता है, सेकंड बेस्ड डिसीजन होता है स्प्लिट पे, उस पर ध्यान रखा जाता है। बहुत ही छोटे छोटे टाइम फ्रेम पर काम करने की यहाँ पर कोशिश की जाती है। नेक्स्ट एक ऊपर के कदम की बात करें, एक एक्स्ट्रा कदम की बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, HFT firms जो होती है ना डिफरेंट डिफरेंट सर्वर रखते हैं एक्सचेंज के पास में। क्यों रखते हैं? ताकि जो लेटेंसी होती है, लाइक एक ऑर्डर को अपने यहाँ से भेजा और यहाँ तक में जो समय लग रहा है वो कम से कम लगे। मतलब समझ रहे हो, मान लो मेरा एनएससी है, एनएससी के पास में बिल्कुल बगल वाली बिल्डिंग में किराए पे ले लूं, मैं बोलूं भाई मैं तो यहाँ करना चाहता हूँ HFT, तो हमारी जो स्पीड होगी वो तो सबसे फास्टेस्ट होगी ना, कोई मतलब ही नहीं बैठता है। तो जो भी लोकेशंस की जाती है, जो HFT firms होती हैं, फर्म्स मीन्स कंपनी जो होती है, वो ये कोशिश करती है कि जो एक्सचेंज है ना उसके पास में रहे, ताकि वो क्या कर सके, ट्रेड एग्जीक्यूशन स्पीड उसको इंप्रूव कर पाए। तो क्या क्या चीजें हुई यहाँ पर, मिनिमम नेटवर्क के लिए पास में अपना कह सकते हो बिल्डिंग होनी चाहिए। अब अब कोई कहना है के बगल में खोलनी है, भाई कर सकते हो अगर वो HFT वाला बंदा है और पैसा तो उसके पास होगा ही होगा।
तो ये बात आ जाती है। पॉइंट एट की मैं बात करूं तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जैसे कि डायरेक्ट मार्केट एक्सेस की बात करें, ऐसे कुछ ऐसे नेटवर्क्स को कनेक्ट करते हैं जो कि एनेबल करता है HFT firms को, जो ट्रांसमिट कर पाए ऑर्डर्स को और रिसीव कर पाए मार्केट डाटा को बहुत ही कम डिले के साथ में। पूरा गेम समझ रहे हो, मार्केट की कंडीशन को समझ रहे हो। मार्केट यहाँ पर HFT पूरी तरह डिपेंड करती है स्पीड के ऊपर, जैसा कि इसके नाम में ही आता है, HFT की बातें की जा रही है। Then यहाँ पे बात करें क्या क्या चीजें काउंट होती है, बहुत ही ज्यादा कह सकते हो यहाँ पर heavy like algorithmic program use किए जाते हैं जो कि आम जनता की पहुंच से काफी ज्यादा दूर होते हैं। HFT companies जो होती है ना, फर्म्स होती हैं, उनकी अपनी अपनी स्ट्रैटेजी होती है, वो किन स्ट्रैटेजी पर वर्क करना चाहते हैं, वो कह सकते हैं अपनी अपनी उनके ग्रुप्स होते हैं, उस हिसाब से वो काम करते हैं कि हाई फ्रिक्वेंसी ट्रेडिंग में कोई आर्बिट्रेज ट्रेडिंग करेगा, कोई कह सकते हो पेयर्स में काम करेगा, कोई क्रूड ऑयल में काम करेगा, कोई करेंसी में काम करेगा। तो उनके अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ पे काम करने की कोशिश की जाती है। और सेकंड उसके बाद बात करें तो यहाँ पर क्या चीज आ जाता है, बिड और आस्क प्राइस के अंदर जो डिफरेंस होता है ना, जब आप खुद सोचो इतनी जल्दी जल्दी ऑर्डर लगेंगे तो बिड एंड आस्क प्राइस के अंदर जो डिफरेंस आता है, प्रॉफिट का जो स्प्रेड आता है वो काफी ज्यादा कम आता है। तो एक जगह पे ये ऐसे भी फायदा उठा जाते हैं क्योंकि जो स्प्रेड इनका निकल के आता है ना, जो ट्रेडिंग करते हुए करते हैं, स्प्रेड मीन्स कह सकते हो बीच का जो टैक्सेस एंड चार्जेस लगते हैं जो कि ब्रोकर लेता है, यहाँ पर बहुत ही ज्यादा कम निकल कर आता है, because high frequency trading में इतनी फास्ट ऑर्डर लगते हैं कि वहां पे कोई ज्यादा डिफरेंस क्रिएट हो ही नहीं पाता। क्लियर। देन उसके बाद में बात करें, काफी सारी रेगुलेटरी बॉडीज होती हैं, जैसे कि मैं बात करूं जो मुझे याद है अप्रॉक्स इलेवेंथ पॉइंट में रेगुलेटरी बॉडीज की बात करता हूं, जिसमें कि सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन की बात करें, SEC हो गई, या फिर CFTC होता है एक कमोडिटी फ्यूचर ट्रेडिंग कमीशन, ये हो गई। ये क्या करते हैं बेसिकली इनकी HFT के अंदर जो भी चीजें की जा रही हैं उनके ऊपर मॉनिटर करते हैं। जैसे कि इंडिया में क्या है, सेबी की बात करें वो मॉनिटर करता है। तो अगर वहां पे HFT की बात की जाती है तो ये कुछ ऐसी चीजें होती हैं जैसे SEC हो गई या फिर CFTC हो गई, ये लोग इसको चेक करते हैं कि सब कुछ फेयर तरीके से हो रहा है। प्लस इसके साथ में बात करें यहाँ पर क्या है, जो भी काम किया जाएगा वो कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल कैलकुलेशन के ऊपर किया जाता है। कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल कैलकुलेशन पे मशीन लर्निंग AI के ऊपर किया जाता है, जो वो टेक्निक्स यूज करता है और डाटा को यूज करते हुए अपना एक आउटपुट प्रोवाइड करता है, जो डिसीजन प्रोवाइड करता है किस चीज के लिए, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडिंग के लिए हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर बहुत ही ज्यादा कह सकते हो काफी ज्यादा इंप्रूव चाहिए होते हैं ताकि अल्ट्रा लो लेटेंसी वहां पे क्रिएट की जा सके, मतलब कम से कम टाइम के अंदर हम लोगों का वहां पे ऑर्डर एग्जीक्यूट हो पाए। अब बात आ जाती है, मैं आपको बताना चाहूंगा ये सारी चीजें तो हम इंडिया में करते हैं, सॉरी इंडिया में नहीं करते हैं। बहुत सारी फर्म्स ऐसी हैं जो कि यहाँ पे है तो बट वो प्रॉपर ही उस हिसाब से काम नहीं कर पा रही है, या तो वो बेसिकली कभी भी सामने नहीं आती, समझ रहे हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं इंडिया में जो कि HFT पे काम करना चाहते हैं। तो मैं आपको कुछ कंट्री के नाम बताता हूँ जहां पर ये चीजें की जाती है, बहुत ही ज्यादा पैमाने पर की जाती है और लोग करते हैं और इंजॉय करते हैं। किस चीज को? फ्रीडम को। किस चीज की फ्रीडम को? पैसे कमाने की। सबसे पहले जैसे कि लाइक यूनाइटेड स्टेट की बात करें, आज हो क्या रहा है, स्पेलिंग लिखने में प्रॉब्लम क्यों आ रही है? यूनाइटेड स्टेट्स सबसे पहले तो ये हो गया। यहाँ पर भी जो मुझे ध्यान है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सिटी है यहाँ पर वो New York and Chicago count होती है, ठीक है। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हाई फ्रिक्वेंसी ट्रेडिंग के फर्म्स मिल जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल मार्केट की वजह से टेक्नोलॉजिकली बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है, तो यहाँ पर काम किया जाता है यूनाइटेड स्टेट में, जो कि एचएफटी का पूरा का पूरा कह सकते हो हब बोला जाता है। जैसे हब होता है ना किसी चीज़ का काम करने का कि अच्छी जगह पे। सेकंड बात करें जो मुझे याद है वो है यूके, यूनाइटेड किंगडम, स्पेशली यहाँ पर भी लंदन की बात की जा रही है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर है, बहुत सारे significant number of HFT firm यहाँ पे अवेलेबल होती है। यूके बहुत ही ज़्यादा affordable regulatory environmental like access provide कराता है। किस चीज़ का एक्सेस की मार्केट के अंदर काम कैसे करना है, क्या क्या टेक्नोलॉजी यूज़ कर सकते हो, अलाउ कैसे करना है, क्या नहीं करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे अलाउ की जाती है। तो आप सोचो इंडिया में जो लोग कहते हैं ना ट्रेडिंग करना मुश्किल है, सोचो यहाँ पर कितनी मुश्किल होती होगी जहाँ पर ऐसे ऐसे लोग ऐसे ऐसे सिस्टम को लेकर बैठे हैं जो कि करोड़ों रुपए उनकी वैल्यूज होती है। देन बात करें जर्मनी की बात करें, फ्रैंकफर्ट की बात की जाती है जर्मनी में, यहाँ पर भी फ्रैंकफर्ट की बात की जाती है। ये फाइनेंशियल हब होता है जर्मनी का और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट HFT trading firms यहाँ पे इजीली अवेलेबल हो जाती हैं। देन उसके बाद में नेक्स्ट अगर बात करें तो पीछे जापान कैसे रह सकता है भाई। जापान की बात करें, यहाँ पर बात करें तो टोक्यो एक अनदर मेजर फाइनेंशियल सेंटर है एशिया का और यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें लाइक कह सकते हो जापान तो ऑफर करता है technology, high speed network plus liquid forex market और बहुत सारी ऐसी अट्रैक्टिव चीज़ें जो कि एचएफटी फर्म्स को पसंद आती हैं, लाइक लो टैक्सेशन वगैरह वगैरह सारी चीज़ें भी इन्वॉल्व करता है। तो जापान भी एक बहुत ही अच्छी जगह है एचएफटी फर्म्स अगर स्टार्ट करना चाहते हैं। देखो मैं क्यों बता रहा हूँ बातें, फ्यूचर फ्यूचर अपने आप को देखो यार कि आप जापान में जाके क्या ऐसी कोई कंपनी ओपन कर सकते हो क्या, वो चाहे आने वाले दस साल में हो चाहे पंद्रह साल में हो, वो मैं ये नहीं कहूँगा कि आज ही चले जाओ, बट मुद्दा है हम लोगों को पता तो होना। अब जापान के बाद बात करें, अगर मैं बात करूँ कोई और ऐसी कंट्री जहाँ पर कह सकते हो तो भाई सबकी प्यारी लाइक कह सकते हो सिंगापुर की बात करें, वहाँ पर बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल हब होने के कारण एशिया का वो भी काफ़ी ज़्यादा वेल रेगुलेटेड है और बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है। तो एच एफ टी फर्म्स जो होती है वहाँ पर भी उनको ये चीज़ें पसंद आती है, प्लस टैक्सेशन में भी प्रॉफिट होता है। यहाँ अगर एच एफ टी फर्म आ भी जाती है ना इंडिया में बहुत ज़्यादा, यहाँ तो टैक्स दे दे के मर जाएगी। क्यों भाई, उनकी कमाई दिन की करोड़ों में होती है, सिंपल सी बात है। इतनी नंबर ऑफ ट्रेड करते हैं, इतना ज़्यादा पैसा उनके पास ऑलरेडी अवेलेबल होता है, तो आप समझ सकते हो किस तरीके से गेम प्ले किया जाता है और किस लेवल पर गेम प्ले किया जाता है। तो ये भी चीज़ आ जाती है। इंडिया में तो बेचारे टैक्स दे दे के मर जाएंगे। देन पॉइंट नंबर सिक्स की बात करें, कौन सी और कंट्री ऐसी है भाई, वो बात करें तो कनाडा, और कनाडा के अंदर भी एक जगह है ठीक, कनाडा में भी टोरंटो सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल सेंटर है कनाडा का, वहाँ पे भी एचएफटी एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा होती हैं कंट्री के अंदर, जो कि नॉर्थ अमेरिकन मार्केट या फिर स्टेबल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो होता है वहाँ पर वो टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर उनको प्रोवाइड करते हैं। देन बात करें सेवन्थ पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आ जाता है स्विट्ज़रलैंड। ठीक, आई थिंक जूरिच नाम है उसका, जहाँ पर फाइनेंशियल मार्केट है इनकी सेंट्रल कहा जाता है, वो भी एक सेंट्रल कह सकते हो स्टेबल इकोनॉमी होने के कारण वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कह सकते हो ईजी तरीके से high frequency trading infrastructure available हो जाते हैं। टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा स्टेबल कह सकते हो वो जगह है, तो भाई वहाँ पर भी स्विट्ज़रलैंड के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा एचएफटी की जाती है। देन नेक्स्ट सिटी की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आ जाता है हांगकांग। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिंपल सी बात है, मेजर फाइनेंशियल सेंटर है एशिया का ये भी। यहाँ पर Chinese market and international investor already available है और उन लोगों को तो पता ही है कि टेक्नोलॉजी को सही से यूज़ कैसे करना है। तो ये सारे के सारे जो बातें हुई, ये बातें समझने से हमें मिलता क्या है? हमें मिलता ये है कि आज हम जिस ट्रेडिंग लाइक कह सकते हो लाइक एरा में जी रहे हैं ना, कि जिस जगह पर ट्रेडिंग हमारे नाम पर एआई करते हैं, आने वाले समय में कई सारे लोगों की जॉब जाने वाली है। तो हमें भी लाइक आने वाले फ्यूचर में ध्यान रखना है एचएफटी। ये चीज़ बहुत कीमती है। देखो मैं बताया ना मैंने, मैं इस पर चार साल से कह सकती हूँ, चार साल से मैं इसको देखता भी हूँ, समझता भी हूँ क्या चीज़ें होती हैं, कितना पैसा चाहिए होता है एचएफटी फार्म चालू करने के लिए, किन किन चीज़ों से ये चीज़ें की जाती है, स्ट्रैटेजीज एक बार डेवलप की जाती है, वो स्ट्रैटेजीज बार बार काम करती हैं नहीं करती हैं, कितने टाइम तक स्ट्रैटेजी वर्क करती हैं, ये सारी चीज़ें ना बहुत कीमती हो जाती हैं। यहाँ पर जो काम करने वाले लोग होते हैं उनकी आप साइकोलॉजी सोच सकते हो, कैसी साइकोलॉजी होती होगी, कितना प्रेशर मैनेज करते होंगे। हम लोग यहाँ पे पाँच हज़ार दस हज़ार का लॉस देखते हैं, बीस हज़ार का लॉस देखते हैं, एक लाख का भी लॉस देखते हैं तो हमारी हवा गोल हो जाती है, ये भगवान। बट यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे करोड़ों का माइनस प्लस सुबह शाम तक दिखाई देता है इन लोगों को। तो आप इनके साइकोलॉजी, इनकी थिंकिंग देख सकते हो ना कि किस तरीके के लेवल के लोग हैं। और हम लोग क्या कर रहे हैं, चिंदी चोरियत, हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर अभी भी मैनुअल ऑर्डर पे लगे हुए हैं। मैनुअल ऑर्डर मैं खुद बोलूँ अपनी, हम मैनुअल ऑर्डर पे लगे हुए हैं। मैं देखकर शर्म आती है ऐसे लोगों को जो एचएफटी कर रहे हैं, जिनका दिन का ही कह सकते हो प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट देखे तो भाई दस दस बीस बीस पचास पचास लाख या करोड़ों में भी जा सकता है। वो चीज़ डिफाइन करती है किस लेवल पे अभी हम हैं। तो आने वाले टाइम में अगर इंडिया की बात करें, थोड़ा सा अगर यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस में ढील दी जाती है, ठीक है, रूल्स एंड रेगुलेशंस मीन्स अभी तो यहाँ पे फोर एक्स ही अलाउ नहीं है, तो फोर एक्स ही अलाउ नहीं है तो एच एफ टी करने का सबसे बेस्ट जो जगह होती है ना वो फोर एक्स आती है, बिकॉज वहाँ पर फ़ायदा ये होता है कि चौबीस घंटे मार्केट चल रही है, पाँचों दिन मार्केट चल रही है, तो एच एफ टी जो सिस्टम है हमने इतना ज़्यादा पैसा खर्च करके इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया है, वो सिस्टम प्रॉपरली वर्क कर सकता है। बट इंडिया में बात करें तो इंडिया में तो यार ये रूल है कि इंडिया में तो फोर एक्स इलीगल नहीं है, तो बंदा करे तो करे क्या, यहाँ पर तो ये चीज़ आ जाती है। रही बात अगर इतना इंफ्रास्ट्रक्चर खर्च करने के बाद में केवल और केवल निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर काम करने के लिए ये चीज़ लगा भी दी जाती है, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि भाई मार्केट तो छः से सात घंटे खुलती है, और मार्केट में जब छः से सात घंटे हम काम करेंगे तो भाई एचएफटी जो सिस्टम्स हैं वो अट्ठारह घंटे क्या कद्दू करेंगे, सोचो। बाकी टाइम वो क्या करेंगे, जबकि उनको तो डेवलप किया गया है कि वो चौबीस घंटे पाँचों दिन काम कर सकते हैं, हाई फ्रिक्वेंसी में ट्रेडिंग कर सकते हैं, मल्टीपल पेयर में काम कर सकते हैं। सोचो किस तरीके से किस लेवल पे काम होता है कि इन चीज़ों को कैसे मैनेज किया जा सकता है। अगर यहाँ पर सोचो चौबीस घंटे काम हो रहा है Forex market में और यहाँ पर केवल छः घंटे में काम करके रोक दिया जाएगा, तो वो जो अट्ठारह घंटे वो चीज़ बंद पड़ी है जो पैसा छापने की मशीन है, वो चीज़ बंद पड़ी है जो उनके सिस्टम्स हैं, तो ये कंपनी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो ये भी एक कारण है कि इंडिया में बहुत सारी एच एफ टी कंपनीज जो हैं सर्वाइव नहीं करती हैं, या होती भी होंगी तो बहुत ही कम पैमाने पर काम करती होंगी। इस कारण ये इतनी सारी जो मैंने कंट्रीज आपको बताई है ना, यहाँ पर ये चीज़ें अलाउ होती हैं, वहाँ पे फोरेक्स भी कर सकते हो, और ये चीज़ क्रिप्टो पे भी इन्वॉल्व होती है। अब क्रिप्टो में यहाँ पे काम करेंगे तो थर्टी परसेंट तो टैक्सेशन ले जाता है। अब वही बात आ जाती है, नंगा नहाएगा क्या निचोड़ेगा का वाला गेम जो होता है वो मूवी में बताते हैं, वही चीज़ यार यहाँ पे फील आती है कि कुछ कमाया, मान लो सौ रुपये कमाए एक इंसान ने, भाई तीस तो गवर्नमेंट टैक्स में ले गई, फ्लैट टैक्स है, उसके बाद में फिर क्या बचा उसके पास में, मेहनत उसकी, कमाई उसकी, रिस्क उसका। एंड फिर लोग कहते हैं अमीर अमीर होता जाता है, गरीब लोग कहते हैं बातें, बट ध्यान दो यार वो अमीर लोग अमीर बनने के लिए कर क्या रहे हैं, वो देखो तो उनकी मेहनत तो देखो। तो ये चीज़ें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। I wish H F T के ऊपर बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो होनी चाहिए वो क्लियर हो गई होगी। और एच एफ टी करना सपना होता है एक ट्रेडर का, ये बात ध्यान रखना, वो कहता कोई नहीं है। क्यों नहीं कहता? क्योंकि अभी इतना पैसा नहीं है यार, सिंपल सी बात है। यहाँ पर काम करने के लिए मैं मानता हूँ करोड़ों रुपए की ज़रूरत पड़ती है, बट करोड़ों रुपए कभी तो होंगे, आज नहीं है तो कॉमन सी बात है, ऐसा थोड़ा है ना। तो ये चीज़ आती है, जो चीज़ आप सोच सकते हो बस केवल वही चीज़ आप कर सकते हो, ये चीज़ बिल्कुल ट्रू रियलिटी है। तो आप में भी ये चीज़ पता होनी चाहिए एच एफ टी किस बला को बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक तो क्या उसके माइंडसेट की लाइक कह सकते हो साइकोलॉजी होगी कि दिन में दस बीस लाख का प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट सामने निकल कर आता है। अब आप खुद समझ सकते हो कि किस तरीके से ये चीज़ें की जाती होंगी और क्या यहाँ पर पैसा है, कितना पैसा है, तो क्यों अमीर अमीर बनता जाता है और बेचारा गरीब रोता ही रहता है, मैं तो गरीब ही रह गया, अमीर अमीर बन गया। भाई वो अमीर अमीर इसलिए बना क्योंकि वो अपने आप को इम्प्रूव करने पर लगा हुआ है, वो कोशिश कर रहा है कि कुछ ऐसा किया जाए ताकि उसकी लाइफ पे जो ए आई लाइक सिस्टम्स हैं ये, ये लोग पॉजिटिव इंपैक्ट डाल सके। बहुतों की जॉब जाएगी भाई, अभी अभी तो स्टार्टिंग है, अपने आप को अपग्रेड नहीं कर रहे हो ना तुम, सोच रहे हो मेल लिखने वाला मैं देखता हूँ उनकी जॉब गई, टीवी के अंदर आप देख रहे होंगे एआई का यूज किया जा रहा है एंकर के रूप में और वो इंसानों से ज्यादा अच्छे तरीके से बातें कर रही है। और गाँव वाले बेचारे जो लोग हैं ना उनको पता, पता भी नहीं लग रहा होगा कि एक्चुअल में जो बुजुर्ग लोग होते हैं उनको तो पता भी नहीं लग रहा होगा, उनको लग रहा होगा यार ये कोई इंसान ही बात कर रहा है, उनको तो पता भी नहीं लग रहा है कि वो एक कह सकते हो एक रोबोट है। और रोबोट भी छोड़ो एआई है, और उसको जिस लैंग्वेज में बोला जाएगा उस लैंग्वेज में अपना कह सकते हो शुरू हो जाएगी। उसको बोलो कन्नड़ में कर, वो कन्नड़ में, उसको कहो इंग्लिश में कर, वो इंग्लिश में कर लेगी। और ह्यूमन से एरर हो सकती है, उससे तो एरर भी नहीं होगी। तो ये जो जिनको पत्रकार बनने का शौक था गया, जिनको कह सकते हो सॉफ्टवेयर डिजाइनर बनने का शौक था गया, जिनको लगता था कि मैं कंटेंट राइटिंग करूंगा उनका शौक खत्म गया, जिनको लगता था मैं फोटोग्राफी करूंगा, भाई ऐसी ऐसी फोटोज बना के देता है एआई, तुम सोच भी नहीं सकते हो, गया। ठीक है, जिनको लगता था कि भाई मैं कुछ ऐसा खतरनाक काम करूंगा जो दुनिया में कोई नहीं कर रहा है, आप एआई से पूछो वो करके देगा।
बहुत सारे लोगों को ये था कि मैं इंग्लिश सीखूंगा, इंग्लिश लिखने का, लाइक कंटेंट लिखने का ये होगा, बुक लिखना होगा। भाई विद इन टेन मिनट आप बुक लिख सकते हो एआई की हेल्प से, ठीक है। उसको बताओ मुझे हज़ार पेज का बुक लिखनी है, टॉपिक बताओ उसको, वो आपको बाबा बन के पूरी कहानी लिख देगा विद इन टेन मिनट। छोड़ो, वो तो मैंने ज़्यादा बता दिया, within two minute. So I think जो इंसान अपने आप को अपग्रेड करने के बारे में नहीं सोचेगा ना, आने वाले टाइम में उसके साथ में बहुत बदतर से बदतर से बदतर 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 होने वाला है। क्यों होने वाला है भाइयों? लंका लगेगी बहुत ज़्यादा बुरी वाली उन लोगों की जो लोग केवल और केवल गवर्नमेंट की जॉब के पीछे लगे हुए हैं, जो लोग कह सकते हो ऐसी चीज़ों के पीछे लगे हुए हैं जिनके अंदर स्किल डेवलपमेंट नाम की चीज़ कद्दू होती है। ये बात ध्यान रखना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सोचते होंगे कॉल करने वाले होते हैं ना, कॉल सेंटर वाले, भाई वो कॉल सेंटर वाला गेम भी खा लिया जाएगा। ये बात ध्यान रखना। एआई सिस्टम इतने फास्ट, ये इतनी जल्दी ग्रो कर जाएंगे, एआई सिस्टम खत्म हो जाएगा। कॉल सेंटर की मैं बात करूँ ना, कॉल सेंटर की, यहाँ पर खुद आप देख सकते हो एआई सिस्टम क्रिएट कर दिए जाएंगे। जितनी प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम एआई पहले ही डिटेक्ट कर लेगा कि क्लाइंट का फीडबैक क्या था। क्लाइंट बोलेगा मुझे ये प्रॉब्लम है, वो कहेगा बेटा ये वाली प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व होगी, बता दो उसको, बता दिया उसने, ठीक है। सोचो ये सारी चीजें की जा सकती है। ह्यूमन से कौन बात करना चाहेगा? सोचने की बात है ना, और ये बात बहुत ज्यादा जरूरी है। कोई कहे मुझे हिंदी में बात करनी है, वो हिंदी में बात करेगा, कोई कहे इंग्लिश में, मतलब समझ रहे हो, ये स्ट्रैटेजी होती है। मान लो मैं अपना काम कर रहा हूँ, मैं क्लाइंट से फीडबैक लेता हूँ, भाई तुमको क्या चीज़ मेरी पसंद आई, क्या पसंद नहीं आई। अगर क्लाइंट ने मुझे प्लस माइनस प्लस माइनस मेरे सारे बता दिए, अब मेरा रोने का काम नहीं है, मेरा काम है उन प्लस माइनस को सबको देखना और उनमें जो नेगेटिव चीजें थी उसको पॉजिटिव करना। वही चीज़ वो एआई कर रहा है, ठीक है। अभी डेवलपमेंट जो चल रही है, एक टाइम ऐसा आएगा, सोचो मेरे लैपटॉप के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई, मैं बोलूंगा भाई मुझको ये वाली प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। वो क्या करेगा, उस प्रॉब्लम को डिटेक्ट करेगा मेरे लैपटॉप के अंदर, जो भी उनका प्रोसेस होगा, और डिटेक्ट करके खुद ब खुद ही सॉल्व करके दे देगा। अगर उससे नहीं होगा तो वो क्या करेगा, एक ह्यूमन को कहेगा जा बेटा नौकर, जा उसके घर में जाके सही करके आ। ये चीजें होंगी, आने वाले फ्यूचर में होंगी, समझ रहे हो। जो इंसान अपने आप को अपग्रेड नहीं करेगा भाई, उसकी बैंड बजने वाली है, बहुत बुरी वाली बजने वाली है। ये चीज फील हो रही है। और ये तो आप देख रहे होंगे बहुत सारे ऐसे आज के टाइम में एआई डेवलप हो चुके हैं, जिन्होंने उनको डेवलप किया, उनसे अच्छा कोड वो लिख जाते हैं। देख रहे हो, इतना ज्यादा फास्ट डेवलपमेंट हो रही है। और कमाल की बात है, जो एआई होता है वो खुद को खुद से टीच कर सकता है, खुद को खुद से सिखा सकता है, और वो सिखाई हुई चीजों को ह्यूमन से ज्यादा अच्छे तरीके से प्रोसेसिंग कर सकता है। तो आप खुद समझ सकते हो, आपकी भी जॉब अगर ऐसी है, जैसे कि पहले वाले समय में क्या होता था, चौकीदार हर घर के बाहर कह सकते हो, मतलब नॉर्मल जगह पे लगाया जाता था कि भाई यहाँ पे सेफ्टी चाहिए। आज के टाइम में ऐसा है, एक इंसान शहर में बैठा हुआ है और वो अपने फार्म हाउस के ऊपर उसने पचास कैमरे लगाए हुए हैं। कैमरे भी ऐसे हैं कि कुत्ता बिल्ली भी अगर वहाँ पे सामने निकल के आ जाए ना, वहाँ पे नोटिफिकेशन चला जाता है कि हमारे फार्म हाउस के अंदर कोई यहाँ पर मूवमेंट हुई है। और एक बटन पे वहाँ पे उसके पुलिस कांस्टेबल से लेकर सबके सब वहीं पहुंच जाएंगे कि भाई देखो मेरे फार्म हाउस में चोर आया हुआ है, पकड़ लो जाके। ऐसी टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो चुकी है ना। अब वो फार्म हाउस के ऊपर जो चौकीदार था ना, उसके पीछे लात लग चुकी। कहाँ पहले दस चौकीदार थे, अब वो एक रह गया। ये चीज़ें समझने की है। ऐसी जॉब करने वाले लोग, जीमेल लिखने वाले लोग, कंटेंट लिखने वाले लोग, वीडियो क्रिएट करने वाले लोग, ये ये बहुत सारे लोगों की जॉब खाने वाले हैं। अपनी जॉब को आइडेंटिफाई करो। एंड ये जो HFT की मैंने बातें बताई, ये बेसिकली बहुत कीमती हो जाएगी I wish forex market में जो इंसान काम करना चाहेगा। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो भाई क्या कर सकता है, नंबर है Nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इन दोनों में से किसी भी नंबर पर आप हाई करके मैसेज कर सकते हो WhatsApp. आपको जैसे टाइम मिलता है अवेलेबल होते मेरी टीम और मैं, आपको रिप्लाई ज़रूर किया जाएगा। प्लस बताना चाहूँगा हम लोग क्या करते हैं, संडे में लाइव सेशन रखते हैं। किसके ऊपर? Discord के ऊपर। Discord क्या है? एक ऐप है जो कि आपके फ़ोन और लैपटॉप दोनों में इंस्टॉल हो जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें लॉगिन करना होता है, फेसबुक की तरह बहुत ईजी होता है। वहाँ पर आपको लाइव सेशन जो होता है रात के 9:30 या 9:45 के आसपास स्टार्ट हो जाता है, जिसके अंदर हम साइकोलॉजिकल टॉपिक के ऊपर बातें करते हैं, क्योंकि ट्रेडिंग के अंदर ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज से भी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है आपकी साइकोलॉजी। आप चाहें तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे मैंने Discord की लिंक दी है, आप वहाँ पर जाके कंटिन्यू कर सकते हैं। प्लस सेकंड चीज़ ऐसी आती है जिसके अंदर इंडिया में रहते हुए आप लोग अगर करेंसी मार्केट में काम करते हो तो भाई मैं करेंसी में ही काम करता हूँ, वीडियो आप जाके चेक कर सकते हो। करेंसी मार्केट में अगर आप काम करते हो और कंटिन्यू करना चाहते हो तो बताना चाहूँगा हम लोग क्या करते हैं, सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर के साथ वर्क करते हैं और आरबीआई अप्रूव्ड पेयर में काम करते हैं, जो कि 100% इंडिया में लीगल होता है। अगर आप भी सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर के साथ काम करना चाहते हो तो नीचे मैंने लिंक दी हुई है ब्रोकर्स की। ब्रोकर्स की लिंक जो है, पहला ब्रोकर है ZERODHA, देन है Alice Blue, देन है UPSTOX. अगर आप इनमें से किसी के साथ भी अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो नीचे मैंने लिंक दी है, उन लिंक से अगर आप ओपन करते हो और इन नंबर पे बताते हो कि मैंने आपके लिंक के द्वारा अकाउंट ओपन किया है, तो आपको एक ट्रेडिंग ग्रुप के अंदर ऐड किया जाता है। ट्रेडिंग ग्रुप का फायदा क्या रहता है, उसमें ट्रेड आइडिया शेयर किए जाते हैं। ट्रेड आइडिया शेयर किए जाते हैं किस चीज़ से रिलेटेड, करेंसी मार्केट से रिलेटेड, ठीक है। सो वो चीज़ आप करना चाहें तो ज्वाइन हो सकते हैं। नीचे मैंने लिंक दी हैं, अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में काम करके कंटिन्यू ग्रो कर सकते हो, ठीक है। आने वाले समय में ये बात ध्यान रखना, अपनी स्किल्स को इंप्रूव करना ज़रूरी है। अगर अभी भी आप अपनी स्किल्स पे फोकस नहीं करना चाहते हो देन डेफिनेटली ज़िंदगी भर प्रॉब्लम आने ही आने वाली है। आपकी डिग्री आपके बेड के कोने में पड़ी रहेगी, उसका कोई यूज़ नहीं रहने वाला। इस चीज़ को क्लियरली समझ लीजिए। आई विश यहाँ तक की बातें क्लियर समझा दी होंगी। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट करके बता सकता है, इन नंबरों पर मैसेज करके बता सकता है। और आज के वीडियो का क्वेश्चन का आंसर है, सॉरी क्वेश्चन है 41 प्लस 62 कितना होता है। आपको क्या करना है, इस वाले नंबर पे WhatsApp नंबर पे मैसेज करके बताना है। अगर किसी इंसान ने वीडियो को प्रॉपरली पूरा देखा होगा लास्ट तक, देन आप इस नंबर पे मैसेज करके बता सकते हो, ठीक है, कि भाई ये नंबर का आंसर ये आंसर है। मुझे पता लगेगा कि कौन सीरियस है कौन सीरियस नहीं है। इसी के साथ में दोस्तों आज की वीडियो बंद करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। बाय दोस्तों।